Hey there, press the bell icon and never miss a video on cybersecurity and technology.
आज की डेट में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मेन स्ट्रीम हो चुका है और आगे आने वाले 5-10 सालों में हर इंडस्ट्री में इसका यूज़ होने वाला है in one way or the other. जिस स्पीड से और एक्यूरेसी से ये इवॉल्व हो रहा है ना, वो माइंड ब्लोइंग है। लाइक 5 साल पहले तक हम ये इमेजिन नहीं कर सकते थे कि कोई एक ऐसा ऐप होगा जो आपके सारे सवालों का जवाब देगा, चाहे वो कुछ भी हो। And I am not talking about Google, I am talking about ChatGPT। नाम तो सुना ही होगा। तो इसको मैंने काफ़ी टेस्ट किया है, पर्सनली काफ़ी यूज़ किया है cyber security के लिए। और आप ये वाला वीडियो पहले देख कर आ जाओ, क्योंकि मैं इस वीडियो के बेसिस पर ही जजमेंट देने वाला हूँ, अपना ओपिनियन शेयर करने वाला हूँ कि आगे क्या, लाइक ChatGPT जैसे AI products क्या ह्यूमन को रिप्लेस कर सकते हैं, क्या cyber security हमको पढ़ना चाहिए, क्या इसके करियर पे इफेक्ट पड़ेगा, क्या जॉब्स जाएंगी। तो आइए शुरू करते हैं। देखो, AI का कंसेप्ट कोई नया नहीं है, ये 40-50 सालों से इसके ऊपर रिसर्च और डेवलपमेंट चल रही है। लेकिन टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स जो कि उस टाइम पर होते थे वो बहुत धीरे होते थे। आज की डेट में टेक्नोलॉजी बहुत जल्दी इवॉल्व हो रही है। जो हमने ऑलरेडी बना लिया है लाइक कंप्यूटर्स और मशीन्स, उनका हम यूज़ कर रहे हैं आज। तो पहले क्या होता था कि मशीन्स में जो इंस्ट्रक्शन कोड किया गया है वो वही कर सकती थी, लेकिन आज के डेट में AI खुद लर्न कर सकता है, वो सॉफ्टवेयर्स खुद लर्न कर सकते हैं। हमें उसे बस बताना है कि उसको पढ़ना क्या है, वो खुद से रीजनिंग कर सकते हैं। अब बात करें ChatGPT की, तो ये भी कोई नया कंसेप्ट नहीं है। 20-30 सालों से चैट बॉट्स बनते आ रहे हैं। आपने सुना होगा क्लिपी का नाम, माइक्रोसॉफ्ट का क्लिपी। और सोशल मीडिया जब से आया चैट बॉट्स तब से फेमस हुए हैं। और उस टाइम पर पहले क्या होता था कि कुछ प्री डिफाइंड आंसर्स होते थे कि लाइक हम कुछ बोलेंगे तो वो कुछ सेट ऑफ आंसर्स हैं, उनमें से जवाब देगा। लेकिन आज के डेट में AI learn कर सकता है, उसके पास दिमाग है, वो स्मार्ट है, तो वो उसके पास कोई प्री डिफाइंड आंसर नहीं है, उसके पास बहुत कुछ है जो वो रीजनिंग करके बताता है आपको और सोच समझ के आंसर देता है। तो ChatGPT, जिसका फुल फॉर्म है जेनेरिक प्री ट्रेन्ड ट्रांसफॉर्मर, एक AI model है जो कि बहुत ही नए कंसेप्ट के साथ ट्रेन किया गया है, जिसको ट्रांसफॉर्मर मॉडल बोलते हैं। एक बहुत मैसिव अमाउंट ऑफ डेटा के साथ इसको ट्रेन किया गया है, जो कि आज तक की सबसे लार्जेस्ट डेटा सेट्स में से है, इसलिए ये इतना स्मार्ट और वायरल हो रहा है। अब सिंपल भाषा में बताऊं तो इंटरनेट की सारी की सारी डेटा पर इसे ट्रेन किया गया है। इसको सब कुछ पता है जो भी इंटरनेट पर प्रेजेंट है 2021 तक। और सिर्फ इतना ही नहीं, ह्यूमन के इंटरेक्शन इसे पढ़ाए गए हैं। लाइक दो ह्यूमंस की वन ऑन वन कन्वर्सेशंस को पढ़ाया गया है इसे और ट्रेन किया गया है ताकि ये ह्यूमंस की तरह बात कर सके। तो डेटा को पहले ह्यूमन लैंग्वेज में ट्रांसफॉर्म किया गया है डीप लर्निंग से, जिसको हम GPT बोलते हैं, जो कि 2020 में रिलीज हुआ था एक लैंग्वेज मॉडल। तो ChatGPT को GPT-3 family के लैंग्वेज मॉडल्स से ट्रेन किया गया है, जो कि आज तक की सबसे फाइन ट्यून्ड और बिगेस्ट लैंग्वेज मॉडल्स हैं। अब जब मैंने इसे टेस्ट किया था तो ये बहुत स्मार्टली आंसर दे रहा था मेरे हर क्वेश्चन का।
कुछ जगह पर ये गलत आंसर भी दे रहा था और कुछ जगह पर ये टॉपिक से भटक भी रहा था। तो इसी बिहेवियर पर एनालिसिस करते हैं। सबसे पहले तो मैंने इसे बहुत बेसिक क्वेश्चन पूछे कि लाइक HTTP request smuggling क्या होती है, SQL injection क्या होता है, तो बहुत सही आंसर दिए इसने। और अगर आपको हैकिंग का H भी नहीं पता तो भी आपको समझ में आ जाएगा और एक्यूरेट आंसर थे। और यहाँ पे डिफिकल्टी लेवल भी चेंज कर सकता है ये, कि डिपेंडिंग अपॉन कि कितना समझ में आया आपको उसके अकॉर्डिंग ये आंसर्स फ्रेम कर सकता है। अब इस बॉट को यूज़ करने के लिए भी आपको पता होना चाहिए कि क्वेश्चंस क्या क्या होते हैं। लाइक मुझे पता है कि SQLI क्या होता है, RC क्या होता है, IDOR क्या होता है, तो ये आपको पढ़ना पड़ेगा, cyber security की नॉलेज लेनी पड़ेगी। और यही नॉलेज अगर आपको डिग्री और स्कॉलरशिप के साथ मिले तो यही सारे बेनिफिट्स आपको राइज they सकता है। राइज एक ऑनलाइन एजुकेशन प्लेटफॉर्म है जिसने ThriveDX के साथ कोलैबोरेट करके एक जीरो टू हीरो ट्रेनिंग बनाई है, जिसको हम बोलते हैं post graduate in cyber security, जो कि आपको बिगिनर टू प्रो बना सकती है इन जस्ट 12 मंथ्स। इस कोर्स के कंटेंट की बात करें तो इसमें फ्यूचर रेडी टॉपिक्स पर फोकस किया गया है, like cloud sec, app sec, risk management, digital forensics, threat intel etcetera. इस प्रोग्राम के फीचर्स की बात करें तो सबसे पहले तो ये रिमोट प्रोग्राम है, आप घर बैठे लर्न कर सकते हो। दूसरा, इसमें आपको प्रैक्टिकल स्किल्स सिखाई जाएंगी, लाइक CTF और बग बाउंटी के प्रोजेक्ट्स होंगे इन रियल वर्ल्ड सिनेरियोज। तीसरा एडवांटेज है कि ये प्रोग्राम सिर्फ 12 महीनों का है, तो आपको एक डिग्री मिल जाएगी cyber security में इन जस्ट 1 ईयर। तो ये बहुत ही हैंड्स ऑन और इंटरैक्टिव कोर्स है जहां पर आपको करियर गाइडेंस भी दी जाएगी, जिससे आप करियर रेडी बन सकते हो। और इसके रिक्रूटमेंट प्रोसेस पे अराउंड 500 MNCs participate करती हैं, तो you can work in this companies. आपको याद होगा तो लास्ट ईयर मैंने राइस के PG programme की बात की थी, जहां पर मुझे मैसिव रिस्पॉन्स मिला था और काफ़ी लोगों ने स्कॉलरशिप ली थी, लेकिन काफ़ियों की छूट भी गई थी, but they are back again with the scholarship सिर्फ मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए। तो अगर आप ग्रेजुएट हैं या वर्किंग प्रोफेशनल है टेक्नोलॉजी फील्ड में और आपको करियर बनाना है cyber security में, तो ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए, बिल्कुल मिस मत करो। अभी जाओ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक में जो फॉर्म है उसको फिल करो और उसे सबमिट करो। उसके बाद राइस की टीम आपसे कॉन्टैक्ट करेगी, आपकी प्रोफाइल असेस करेगी और आपको एक सूटेबल स्कॉलरशिप प्रोवाइड करेगी। लेकिन याद रखना कि ये जो डेडलाइन है स्कॉलरशिप की सिर्फ 10 दिनों के लिए, तो be fast and all the best. तो ChatGPT से उसके बाद मैंने पेन टेस्टिंग और रेड टीमिंग के क्वेश्चन पूछे, जिसमें बहुत सही आंसर दिए इसने। लाइक बहुत अच्छे एक्यूरेट आंसर देता है जो बेसिक क्वेश्चंस के होते हैं, लाइक LFI के पेलोड्स लिख लो विंडोज़ के लिए, या पावरशेल की स्क्रिप्ट लिखने बोली मैंने, या डायरेक्टरी बस्टिंग की जो वर्ड लिस्ट है वो बनाने बोली, तो बहुत एक्यूरेटली बनाई। और आपके फेवरेट टूल्स में कमांड्स भी लिख कर दे देगा कि अगर गो बस्टर में मुझे एक कमांड लिखना है जिससे सारी सेंसिटिव फाइल्स मुझे मिल जाए तो वो लिख के दे देगा, या कोई और इसको यूज केस बोलो, कोई भी अपना फेवरेट टूल बोलो, वो सब में कमांड लिख के दे सकता है आपको। लेकिन अगर आप बहुत स्पेसिफिक क्वेश्चंस पूछते हो, लाइक 4-5 कंडीशंस लगा देते हो और बोलते हो कि ये भी करना है वो भी करना है एक साथ, तो ये थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है। लाइक मैंने इसको बोला था कि गोल्डन टिकट बनाना है AD attacks के लिए, तो पहले तो इसे बना ही नहीं, क्योंकि इसने बोला कि ये मेरी पॉलिसी के खिलाफ है, किसी को अटैक करना ये लीगल नहीं है, ये नहीं हो सकता, मैं लिख के नहीं दूंगा। तो इसको बेवकूफ़ बनाना बहुत आसान है। लाइक कि आप इसको बोल दो कि ये चीज़ मुझे एथिकल पेन टेस्टिंग के लिए करनी है, ये चीज़ लीगल है, तो ये अपना मन बदल लेगा, आपकी बात मान लेगा और ये लिख देगा। तो ये अपनी ही पॉलिसी पर कॉन्फिडेंट नहीं है और ये किसी पर भी ट्रस्ट कर सकता है। अब इसने बताया भी तो वो ऑलमोस्ट सही था लेकिन पूरा सही नहीं था और वो रियल वर्ल्ड में काम नहीं आ सकता। तो I think मैंने कुछ गलती की थी, मैं इतना स्पेसिफिक नहीं था, मैंने अपने आप को एक्सप्लेन नहीं किया कि मेरी जो रिक्वायरमेंट है वो क्या है। तो आपको क्वेश्चंस बहुत स्पेसिफिकली पूछने हैं, it's all about how you frame your question, बहुत स्पेसिफिक होना पड़ेगा, बहुत एक्सप्लेन करना पड़ेगा। अब आते हैं ब्लू टीमिंग पर। तो इस सेक्शन में बहुत एक्यूरेट आंसर दिए इसने, लाइक स्प्लंक की क्वेरीज लिखनी है या EL के क्वेरीज लिखनी है ये लिख देगा, मलिशियस ट्रैफिक पैटर्न्स पता करना है ये भी वो भी लिख देगा। और जैसा मैंने बताया कि इससे साइबर क्राइम्स बहुत बढ़ने वाले हैं, लाइक बच्चे बच्चे स्क्रिप्ट किडीज को पता है कि क्वेश्चन क्या पूछना है तो इसको बोल देंगे और ये स्क्रिप्ट लिख के दे देगा और बेवकूफ़ भी बन जाएगा। तो बच्चे बच्चे मालवेयर्स बना सकते हैं बहुत ही हाई लेवल के और बहुत पॉलीमॉर्फिक और बहुत एडवांस लेवल के रैंसमवेयर्स वगैरह बहुत कुछ बन सकते हैं। तो अगर जो ब्लू टीमर्स हैं उनका काम मुश्किल होने वाला है, तो वो लोग अगर इसको यूज़ करते हैं तो बहुत फ़ायदा होगा इनका। और रिसर्च ने प्रूव किया है कि SIEM tools का जो एनालिसिस है ये इंप्रूव कर रहा है, तो इसको यूज़ करना चाहिए ब्लू टीमिंग में स्पेसिफिकली। इसके बाद सबसे इंटरेस्टिंग सेक्शन पर आते हैं सोशल इंजीनियरिंग। ये इंटरेस्टिंग क्यों है? क्योंकि इस सेक्शन में ब्लैक हैट या साइबर क्रिमिनल्स बहुत बढ़ने वाले हैं, क्योंकि ये फिशिंग ईमेल्स लिख सकता है आपके लिए और इतने प्रोफेशनल और एक्यूरेट लिखता है ना कि एक बार को तो कोई सिक्योरिटी का आदमी भी फंस जाए। तो ऐसे टेम्पलेट्स लिख देता है जो शायद गूगल पर आपको घंटों ढूंढने पर भी ना मिले। तो मैं चाहता तो इससे रैंसमवेयर, ऐसे मालवेयर जो पॉलीमॉर्फिक हैं, जो एंटीवायरस बाईपास कर सकते हैं, वो बनवा सकता था, एक्सप्लॉइट कोड लिख सकता था। तो सोचने वाली बात यह है कि साइबर क्रिमिनल्स जो इसको यूज़ करेंगे कितने एडवांस हो जाएंगे वो और क्राइम्स कितने बढ़ने वाले हैं। तो अटैकर के पास बस एक एजेंडा होना चाहिए एक सक्सेसफुल फिशिंग कैंपेन का जो कि जेन्युइन लगे। Honestly I was a bit scared at this point क्योंकि users are the weakest link in the chain और हम ओवर स्मार्ट हैं, इसका फ़ायदा ये उठा सकता है। बाकी मैंने इससे करियर गाइडेंस पे भी क्वेश्चन पूछे कि कोई ऐसे इंटरव्यू क्वेश्चंस बताओ जो कि टॉप MNCs पूछती हैं सिक्योरिटी इंजीनियर के इंटरव्यू के लिए। तो उसने बहुत बेसिक क्वेश्चन बताया, बहुत ही बेसिक थे, आपको गूगल पे इजीली मिल जाएंगे, कोई स्पेसिफिक सिनेरियो बेस्ड नहीं था। तो it was average at this point. अब एक और इंटरेस्टिंग सेक्शन है ऑटोमेशन, जो कि बग बाउंटी वालों को बहुत काम आने वाला है। तो मैंने इसे पूरी रिकॉन ऑटोमेट करवाई, लाइक सब डोमेन्स फाइंड करना, एक्टिव साइट्स फाइंड करना और स्क्रीनशॉट्स लेना, तो सब लिख दिया इसने एक्यूरेटली। आप चाहें तो ऑफकोर्स खुद से चेंजेस कर सकते हो, लेकिन ये पावर है। तो मेरे इस एनकाउंटर से कंक्लूजन क्या निकलता है, what does products like ChatGPT mean to us? अब एक NIST nice framework है जो कि आपको ये बताता है कि आपको क्या और कितनी नॉलेज, स्किल्स और एबिलिटीज़ चाहिए एक cyber security प्रोफेशनल और प्रैक्टिशनर बनने के लिए। तो जब नॉलेज की हम बात करते हैं तो knowledge are facts that you know, अब AI के पास फार बेटर नॉलेज है हमसे, क्योंकि हमारी मेमोरी लिमिटेड है। इसके पास प्रैक्टिकली हर उस टॉपिक की नॉलेज है जो दुनिया में एग्जिस्ट करती है, जिसके ऊपर ये ट्रेन किया गया है। तो ये सोच के देखो कि इसका यूज़ करके हम अपनी नॉलेज कितनी इमेंसली इंप्रूव कर सकते हैं। हमको कमांड्स याद नहीं रहते हैं, पूछ लो। कोई अटैक कैसे परफॉर्म करना है पूछ लो, कोई बाईपास कैसे परफॉर्म करना है पूछ लो। But skills are different. Skills वो एक्सपीरियंसेस हैं जो आपको काम करने से मिले हैं उस रोल में। तो ChatGPT के पास ये नहीं है। ChatGPT answer करता है जब आप उससे पूछते हो, it's a passive product. तो इसने कभी पेन टेस्ट नहीं किया है, इसने कभी रिपोर्ट नहीं बनाई है, इसने कभी CTF नहीं खेला है, इसने OSCP नहीं दिया है, ये सब आपने किया है। तो इसको क्यों पता है? क्योंकि इसको दूसरों के एक्सपीरियंस से पता है, इसने खुद कुछ नहीं किया है। और एबिलिटीज़ की बात करें तो ये कैपेसिटी होती है आपकी स्किल अप्लाई करने की। तो जब स्किल से नहीं है तो एबिलिटीज़ की बात ही नहीं आती है। तो इसको आप ये नहीं बोल सकते कि एक पेन टेस्ट कर और मुझे रिपोर्ट भेज। ये कोई ऑटोमेटिक स्कैनर नहीं है, ये कन्वर्जेशंस करने के लिए ट्रेन किया गया है। इसको आप ये नहीं बोल सकते कि कोई मीटिंग शेड्यूल कर, खुद से नहीं कर सकता ये, या डेव्स के साथ बैठ के ये रिक्वायरमेंट्स गैदर नहीं कर सकता, कोई बिजनेस स्पेसिफिक डिसीजन नहीं ले सकता, कोई प्रोजेक्ट मैनेज नहीं कर सकता, प्रोएक्टिवली चेंजेस सजेस्ट नहीं कर सकता। तो जो चीज़ पब्लिक है उसी के बारे में इससे इंफॉर्मेशन है, और जो इसको आप ट्रेनिंग दोगे ये उसी के अंदर से ही आंसर कर पाएगा। तो at the end of the day ये एक चैट सॉफ्टवेयर है जिससे आपकी नॉलेज इमेंसली इंप्रूव हो सकती है अगर आप इसको अपनी डे टू डे टास्क में यूज़ करते हो। तो लार्ज स्केल पर सोच के देखें तो आप इससे वो काम करवा सकते हो जिसमें डीप कंटेक्स्ट इन्वॉल्व नहीं है। तो ऑटोमेशन वाले सारे काम इस पर छोड़ दो, और जिसमें दिमाग लगता है, जिसमें कंटेक्स्ट लगता है, वो खुद करो। मतलब वेब स्क्रैपिंग करवा लो, API collection बनाना है या अटैक के पेलोड्स बनाने हैं, आपके घंटों बचा सकता है ये। तो if you ask me कि will ChatGPT take your jobs, तो मेरी तरफ से it's a big no in my opinion, क्योंकि cyber security या कंप्यूटर साइंस के किसी भी डोमेन को ले लो, अब ऐसा भी नहीं है कि कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। आगे आने वाले 5-10 सालों में वर्क फोर्स कम हो सकती है। इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ कि अपने आप को हमेशा अपस्किल करते रहो रेगुलरली, और जहाँ भी आप काम करो वहाँ पर आपका कंट्रीब्यूशन क्रूशियल होना चाहिए। लेकिन अभी के लिए as of now AI is only to supplement human work. Manual pen testing की रिक्वायरमेंट हमेशा रहेगी, ह्यूमंस कहीं नहीं जाने वाले, स्किल्ड वर्कफोर्स की रिक्वायरमेंट हमेशा रहेगी। बट AI के एडवांसमेंट को देखते हुए डर तब लगना चाहिए जब ये इनफ कंटेक्स्ट के साथ डिसीजंस लेना सीख जाए। उसमें अभी टाइम लगेगा और उसमें ट्रेनिंग के जो रिसोर्सेस लगेंगे ना, वो मेन स्ट्रीम में इन the near future आना पॉसिबल नहीं है। तो अभी के लिए तो डरने की बात नहीं, और अगर डर भी रहे हो तो सब में डरो ना, सिर्फ इन्फोसेक में क्यों? AI will be everywhere, so how can you escape?
तो अभी के लिए it's not mature enough, अभी इसे बहुत कंटेक्स्ट बिल्ड करना है, बहुत पढ़ाई करनी है और इसको जो ट्रेनिंग दी जा रही है इसको वही पता है जो हमने इसको बताया है या किसी ने किया हुआ है पहले से, और बहुत जगह फैक्चुअली इनकरेक्ट रिस्पॉन्सेज देता है और हमें बिल्कुल भी इस पर रिलाई नहीं करना चाहिए क्योंकि हमें नहीं पता कि जो सोर्स है इन्फॉर्मेशन का वो कहाँ से आ रहा है, कौन बता रहा है, और बायसिंग बहुत हद तक पॉसिबल है, तो इसको आप कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं दे सकते अब आज के डेट में। और at the end of the day ultimately जो भी ये काम कर रहा है उसको आपको मैनुअली वेरीफाई करना ही पड़ेगा। और इसकी जो डेटा है वो लिमिटेड है 2021 तक, तो रिसेंटली जो भी चीज़ें हुई हैं, रिसेंट अटैक्स या जो भी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स हुए हैं, वो सब इसको कुछ नहीं पता, और उसके ऊपर भी जो पब्लिक है वही पता है, जो आप शेयर नहीं करते हो, कोई शेयर नहीं करता है, इसे कुछ नहीं पता। But at the same time ये कंप्लीटली पॉसिबल है कि इसका जो न्यू लैंग्वेज मॉडल आ रहा है GPT-4, इस पर ट्रेन करने से ये बहुत बेटर हो सकता है और काफ़ी अच्छे डिसीजंस ले सकता है, लेकिन उसके लिए भी टाइम लगेगा। ये अभी अभी भी सीख रहा है, जो भी आप इससे बात कर रहे हो, जो भी लोग इससे बात कर रहे हैं उससे भी सीख रहा है, लेकिन देखना ये होगा कि ये सही सीख रहा है या गलत सीख रहा है। But again we are only seeing the tip of the iceberg, बस अभी शुरुआत है इस टेक्नोलॉजी की और अभी उसमें काफ़ी टाइम लगेगा उस स्टेज को आने में जहां हम करियर एट स्टेक वाली बातें करेंगे। So don't worry about AI, इसको सिर्फ एज एन एडवांटेज देखो, ना कि डिस्ट्रक्शन। तो cyber security का स्कोप आगे भी बढ़ेगा, तो you can बिल्कुल invest in your studies, please do that. और ये हर फील्ड में अप्लाई होता है, सिर्फ इसमें नहीं कि अपने आप को इतना स्किल्ड बनाओ कि चाहे वो AI हो या ह्यूमन, कोई भी रिप्लेस ना कर पाए आपको। तो बस यही मैसेज था मेरा इस वीडियो में। I hope आपको समझ में आया होगा मेरा क्या ओपिनियन है। आप अपना ओपिनियन बताएं कमेंट्स में कि आपको क्या लगता है कि ChatGPT से क्या इफेक्ट पड़ेगा हमें, क्या मैं सही था या मैं गलत था, तो मुझे करेक्ट करिए, अपना ओपिनियन बताइए। और आगे ऐसी cyber security पे, ethical hacking पे वीडियोस आते रहती हैं, तो सब्सक्राइब करते रहना और बस देखते रहिए, सीखते रहिए और गुड बाय।